Welcome to our channel Civil Insights, तो जैसे हमने लास्ट लेक्चेर में पर रहा था हमने उसमें पर रहा था हमने उसमें पर रहा था कि आईडिल ट्रांजिशन कर्व क्या होता है और एक फॉर्मलार ड्राइब करा था हूँ बहुत इंपोर्टेंट है और वो आज की लेक्चेर में हमारा यूस में आ अक्सिस टो यह हमारा एक्स एक्सिस and the line perpendicular to it as y-axis नेसेसरी और इसके प्रेपेडिगुल जो लाइन होई गी उसके हम y-axis लेंगे तो कहते हैं जो हमें हमें ट्रांजिशन कर्व करना आ हमें ज़रूरी है हम यह चाहिए चाहिए तो हम वहीं find करेंगे आज तो देखो बेंसी बीट्वी फॉन्ट वा औन को कॉँ इसलो सब्सक्राइब क्रणिचन में क постав डीब गारेंगेगे वह ज़ो हैंने मैंद कुद्ध रहा है उसको हम कहते है 5 plus delta phi angle ठीक है next रहा है देखो x and y are coordinates of b तो b के हमारे देखो x and y coordinates है और हमारे जो c की होएंगे वो x plus delta x होएंगे और इधर को हमें y plus delta y ठीक है यह हमारे पूरा हमारे let हम ने करा था ठीक है अब देखते आगे कैसे हमें find करते है coordinates तो देखो now dx by dl is equal to cos 5 तो यह एक तरह का thumb rule यह आप बनानो कि dx by dl is equal to cos 5 होगा और हमारे जो हमारे dy by dl होगा उससे हम sin 5 बोलेंगे ठीक है यह आप एक तरह का thumb rule बना लो वैसे अगर आप देखना चाहोगे तो diagram में आप इस वाले triangle में हम देखते हैं तो हम कहते हैं चोटा से length ले ले लेते हैं यह L होता ना पूरा तो हम कहते हैं चोटा से L ले लेते हैं तो वह यह कि based upon hypotenuse hypotenuse एक तरह का round to L कर लेते हैं ठीक है delta L हो जाता है तो वह यह dx by dl is equal to cos 5 होगा तो dy by dl हमारे sign 5 होगे तो यह भी हम find करेंगे तो इसके लिए मैंने पहले लिखके रख दिया तो अब देखो dx is equal to dl dot cos 5 है ठीक है dl हम ही दे लेगे ठीक है तो dx is equal to dl cos 5 is equal to dl अब देखो यह हमारी ना cos 5 की हमारी 4-year series कहले एक तरह की 4-year series है यह 1-5 square by 2 factorial plus 5 square by 4 factorial minus data dash यह एक तरह की 4-year series है और आपको याद नहीं करनी तो जो याद करने चीज़ है वह हम आपको बताऊंगा यह सिर्फ step by step चल रहे है कि हमें जो हमें coordinate से ही है न हमें coordinate सी है तो वहाँ पर हम पहुंच जाएं ठीक है तो यह आपको याद करने कि कोई जुरूयत नहीं है यह चीज़े आपको simple coordinates से याद करने है इसकी derivation बिलकुन याती ठीक है अब आप पुछोगे का है मैंने आपको ideal transition curve का दिखाया थे ना उसमें हमन बहुत इंपोर्टेंट है जो भी हमारे 5 के साथ जो भी हमारे फॉर्मल बनते हैं वह बहुत जादे इंपोर्टेंट रहेंगे हमारे transition curve में ठीक है तो आपको बत चले कहां से यह तो बट L is equal to k under root 5 है और अब हम इसे differentiate कर देंगे ठीक है अब हम इसे differentiate कर देंगे तो हमारा द देखो अब यह वाली value हमने इसमें डाल दे रहें यहां पर दिख रहना आपको यहां पर सब्सक्राइब देखो यहां से dx is equal to k by 2 k by 2 और यह 5 हम अंदर लेगे तो देखो अब क्या होगा देखो माइनस 5 हो देगा यहां पर यहां पर आ गया तो हमने इस equation को दुबारा से हमने पहले हमने differentiate कर रहा था अब हम इसको करते हैं integrate हमें x में चाहिए था था हम पहले x कोड़ने निकालें फिर y निकालेंगे तो हमारा x is equal to k और bracket में हमारा दुबारे यह value आ देखो 5 की पार half minus 5 की पार 5 by 2 by 10 plus 5 की पार 9 by 2 by 21 6 minus data dash ठीए अब यह साब कुछ आप लिख सकते हो और उसके बाद हमने यहां पर क्या निकला k5 हमने बाहरा निकाले 5 की पार half ठीए मतलब की under root में k5 under root ठीए under root में हमारा 5 हो जाएगा ठीए तो हमने ऐसे बाहरा निकाले इसमें common लेकर ठीए क्यूंकि हमें पता है कि हमारे L एककल होता है ठीए हमारे x is equal to L हो जाएगा ठीए हमें सारा कुछ लगा कि दुबारा से x is equal to L में equation लेकर आनी है कैसे लेकर आनी है और x is equal to L 1-5 की बार 2 by 10 plus 5 की बार 4 by 216 minus data dash कुछ भी है ठीए अब देखो बड अब हमें पता है 5 की value क्या होती है l square by k square अब यह भी मापको दिखाया तो कहां पर हमने last lecture में देखी दिए भी मापको दिखाया तो एक बार तो यह रहा वही equation दुबारा से आगे बस इसमें आप क्या है का देखो फाय हमने यहां पर रख दिया फाय हमने ऐसे रख दिया मतलब अन्डरूट 5 जिकल दो L by k चला यह simple 5 को करना तो squaring both side कर देगा तो वही वली value हमने यहां पर put कर दी अब यह वली value हमने 5 की यहां पर put कर दी तो कुछ इस तरह बन देगी L की पार 4 by 10 k4 plus L की पार 8 by 216 की की पार 8 minus data dash कुछ भी बनता है ठीक है अब लास्ट में आपको बताऊं को कहां पर हमारा काम आएगा या फिर नहीं आएगा अब देखो putting K हमें K को भी हम put कर देखो K हमारी यहां पर फिर से वही value आजेगी यहां पर आप देखोगे K is equal to under root 2RL ठीक है K is equal to under root 2RL हमने last lecture में पढ़ दा था तो आप देखो K is equal to under root 2RL तो हमने यहां पर values दाल देगा देखो K की हमने यहां पर value डाल देखो R square L square हो जागा कि भी under root में है ठीक है तो देखो R square L square plus is equal to यहां पर यहां पर यहां पर यहां यहां पर यहां प्रोक्सिमेशन लेते हैं अगर आप अप्रोक्सिमेशन नहीं लेते हैं तो बहुत complex हो जाती है चीज़े तो हम approximation कैसे ले आपको सिर्फ याद रखने हैं यह भी पूरी नहीं कह रहा है मैं सिर्फ आपको यह देखो X is equal to L हो सकता है यहां से-जाद से-जाद हमारे यहां पर क्या होगा एक वली यह चीज़ ले लेंगे बस यहां तक हम इतना आगे नहीं जाएंगे अपने deep में नहीं जाएंगे मै आपको सिर्फ यह देख लेंगे तो इस तरह होती है और सब के अलग अलग ना होती है इसको मैं फोरियर सीरिस कह था तो फोरियर सीरिस की यह रहती है 5-5 की पार 3 by 3 factorials प्रस 5 की पार 5 by 5 factorial minus data dash अब देखो substitute doing dl is equal to k by 2 5 की पार half अब यह वही वली value जो आपने x में इकाल लेती हम आपको फिर से दिखायता हूं तो यह देख सकते है आप यह देखो dl is equal to k divided by 2 5 half d5 ठीग है 5 की पार half तो वही मैंने यहां पर यहां पर d5 रह गया तो यहां पर d5 ऐ तो d y हमने वही values यहां पर पुट कर दी dl की तो देखो k by 2 k by 2 5 हम अंदर लेगे तो 5 half minus 5 की पार 5 by 2 by 6 plus 5 की पार 9 by 2 by 120 minus data dash d5 ठीग है अब वही कहते है same steps हो रहे है सारे कुछ नी फरेंग नहीं बढ़ रहा बस अलग सी equation आएगी बस वही x के पार की equal नहीं आएगी थोट से लगाएगे देखो integrating दबव हमने इसको करने इंटीग्रेट कर दो के देखो अब ब्रेकेट में देखो 5 की पार 3 by 2 by 3 minus 5 की पार 7 by 2 by 42 plus 5 की पार 11 by 2 by 1320 minus data dash कुछ भी आगी ठीग है अब इसमें से common क्या क्या चीज़ निगल दिया हमने यह वान लेके आना होता ठीग ताकि हम 5 हमारा यह अंदरूट में हो गया 5 by 3 तो हमें निकालना ही पड़ना ठीग है यह 5 by 3 हमने वैसे side में रख लिए इसको भी हमने तोड़ना पड़ेगा ठीग हम 5 में नहीं रख सकते कुछ भी तो 1 minus 5 की पार square divided by 14 plus 5 की पार 4 by 440 minus data dash यह चीज़ होगी तो हमने वोई-वली values हमन यहां पर पूट कर दिया तो यहां पर पूट कर दिया तो एक 2L थे और एक और था यह वल ल तो इसको सा मुल्टिवाद है L3 by 3 तो वैसी रहेगा और k square तो bracket में वह हमारा 1 minus 5 की पार square मालब की square divided by 14 plus 5 की पार 4 by 440 minus data dash यह अभी विए final equation नहीं रहे है जो कि हमारी क्या होती ह है बट वही है कि 5 is equal to L square K square हमने 5 अब अंदर भी put कर दिया मैंने यहां पे अभी put नहीं करा था ठीक है यह step by step चलना ठीक है अगर आपको आता है वैसे नहीं आएगा कभी है simple आपको questions याद करने होगी जो कि आगे आपको मदद करेगी question solve करने में और आगे भी हमारे shift important बहुत ज्यादा topic है तो इसमें आपको help करें तो आपको यह question आपको याद करनी है आपको सारा कुछी रहन दो सिर्फ यह याद कर लेना ठीक है सिर्फ यह याद कर लेना ठीक है बहुत easy यह यह तो आप याद कर सकते हैं याद कर सकते हैं आपको the above expressions for the Cartesian coordinates of x and y are not simple यह मैंने आपको पहले ही बताद आदा x में कि यह simple नहीं होंगे unless some approximations are made तो वह यह कि some approximations हम यहीं लेंगे कि हम इसे लेते ही नहीं हम इसे as a one ले लेंगे और इसको हम कुछ नहीं करेंगे ठीक है और इसको L2 by 6 सारे ले लेंगे और x में हम क्या लेता है x is equal to L लेते है बस यह approximations हम लेके चलते हैं जिससे ही हमारे आगे solve होएंगे इसके बाद एक छोटा से topic होता है deflection angles का मुझे लगता है कि इसके अगर मैं करवाद दूना तो important चीज़े बहुत जादा हो जाएंगी एक अभी निकाल लिया तो यह था हमारा आद का lecture Cartesian coordinates of the points आपको लग रहा है मैंने बहुत जल्दी करवाद है क्योंकि इसमें कुछ था ही नहीं तो simple match था और आपको बस दो formula आपको याद करने है एक x axis के coordinates याद करने है और y के याद करने है बस उसके बाद आप next lecture का link आपको description म watching